तो आज की ज़िए हम बात करने जा रहा है न्यू टाटा हैरियर 2023 फेसलिफ्ट के वारे में तो बिने किसी तरह के विडिए शुरू करते हैं जो कि हमें 15,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, वियू मिरर, रेन सेंसर, रेन सेंसिंग, वाइपर, रियर विंडो वाइपर, और 360 कैमरा, फॉग लैम्प, सेंसर जैसे कई फीचर्स में हमने देखने को मलते हैं, हम बात करते हैं, इसके, रियर साइड वियू के बारे में, तो इसमें हमें, रियर विंडो वाइपर देखने को मलता है, LED connected tail lamp देखने को मलती है अगर हम इसके dimension और capacity की बात करें तो इसमें हमें 405 mm की length देखने को मलती है 1922 mm with 1718 height 2741 wheelbase देखने को मलता है alloy wheel के size की बात करें तो इसमें हमें 19 inch के alloy wheel देखने को मलते है front और rear दोनों ही दोनों में हमें front और rear में disc brake देखने को मलता है अब हम बात करते हैं इसके engine के बारे में तो इसमें हमें इसमें हमें automatic transmission देखने को मलता है 168 bhp peak power and 350 mm maximum torque देखने को मलता है 1956 cc engine, 4 cylinder, 16.8 km per liter का mileage देखने को मलता है कुछ हमें ऐसा ही interior देखने को मलता है अब हम बात करते हैं इसके interior look के बारे में तो इसमें हमें steering देखने को मलता है दो AC vent देखने को मलता है automatic climate देखने को मलता है two zone automatic climate control देखने को मलता है air quality control देखने को मलता है accessory power outlet ambient light automatic gearbox जैसे कई features इसमें में देखने को मलता है हम बात करते हैं इसके steering के बारे में तो power इसमें हमें trick steering type देखने को मलता है tilt and talis scope देखने को मलता है power steering adjustable steering height tachometer leather steering wheel digital cluster जैसे कई features में देखने को मलता है अब अगर हम बात करें इसके seat के बारे में तो इसमें हमें front में अगर हम driver passenger side की बात करें तो इसमें में adjustable driver seat देखने को मलता है adjustable headrest देखने को मलता है front seat belt देखने को मलता है cup holder देखने को मलता है अब हम बात करते हैं इसके rear view के बारे में हमें rear में reading lamp देखने को मिलती है rear seat headrest देखने को मिलते है rear seat center armrest cup holder rear AC vent जैसे इसमें में कई features देखने को मिलते है पैनेनोमिक सन्रूफ जैसे फीचर से देशने को मिलते हैं थैंकि फो वाचिंग दा वीडियो मिलते हैं यह जल्दी हैं नक्स्ट वीडियोंगे तब तकले एक बडबाय